नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, singh rashi के लिए जून का महीना कैसा रह सकता है, उसके अंदर क्या शुभ और क्या अशुभ परिणाम हमारे सामने देखने को मिल सकते हैं, ये ज्योतिष के आधार पर कुछ जानकारी हम देने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए, सबसे बढ़िया योग इस कुंडली के अंदर आपका बन रहा है। ऐसा आश्चर्यचकित करने वाला फल जो है आपको इस महीने में मिलेगा, क्योंकि बृहस्पति और शुक्र ये दसम स्थान के अंदर एक साथ मिलकर के राजयोग बना रहे हैं। हो सकता है जिसकी कभी आपने कामना ना की हो वो काम आपका सफल हो सकता है। हो सकता है आपको कोई बहुत बड़ा पद आपको मिल जाए, बहुत प्रतिष्ठा आपको मिल जाए, या बहुत बड़ा कोई व्यापार भी आपका जो है इस समय पर संभव हो सकता है। आपकी नौकरी लग सकती है, आपको पदोन्नति हो सकती है। इस समय पर जो भी होगा वो शुभ ही शुभ होगा इस महीने के अंदर। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जहाँ पर लाभ है तो हानि जुड़ी हुई होती है, यश है तो अपयश, दिन है तो रात जुड़ी हुई होती है। तो उसी प्रकार राहु आपके अष्टम स्थान के अंदर विद्यमान है और अष्टम स्थान का राहु अचानक कोई ना कोई चोट दे सकता है। शारीरिक चोट, हड्डी के चोट जो है वो आपको राहु के कारण से हो सकती है। तो एक तो जितना भी अधिक से अधिक, कम से कम सात संख्या में हनुमान चालीसा आपको करना चाहिए, तो राहु के दोष से आप बच जाएंगे। राहु का दान कीजिए, राहु का जाप कीजिए। और क्योंकि ये इतना ही काम नहीं करेगा, आपके संचित धन को भी कहीं ना कहीं लगवा देगा, इन्वेस्ट करवा देगा। घर के अंदर कोई ना कोई विवाद भी ये उत्पन्न कर सकता है, कोई भूमि संबंधी विवाद भी ये पैदा कर सकता है। और अब शनि आपके सप्तम स्थान में है, कोई नया कारोबार करवा सकता है, नया संबंध करवा सकता है, और अच्छा जो है पुराना कोई व्यापार है तो उसमें अच्छी सफलता ये शनि देगा। लेकिन शनि यात्राओं के अंदर कहीं ना कहीं बाधा देगा। जैसे कोई किसी भी काम से आप यात्रा करेंगे, किसी संबंध के लिए, व्यापार के लिए, नौकरी के लिए, किसी भी कारण से आप जो यात्राएं करेंगे वो यात्राएं उसमें संदिग्धता रहेगी, क्रोध बहुत अधिक हो जाएगा। तो उसके प्रति आपको शांत रहना है, वरना बहुत काम आपके बनते हुए बिगड़ जाएंगे, और वो किसी ग्रहों के कारण से नहीं, आपके कारण से। इसलिए उस समय पर अपने आप को जो है संतुलित बना करके रखना है। बाकी बृहस्पति और शुक्र का जो योग बना हुआ है ये अतुल लाभदायी और बहुत ही श्रेष्ठ योग आपकी कुंडली के अंदर बना हुआ है। अब मैं आपको दैनिक राशिफल देने का प्रयास कर रहा हूं।
जो आपकी पहली और दूसरी तारीख, एक दो तारीख जो है वो आपके स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं है, लेकिन तीन चार पाँच छः सात आठ नौ ये जो सात दिन हैं ये आपके महीने के सर्वश्रेष्ठ दिनों में कहे जा सकते हैं। इनमें बहुत रुके हुए कार्य आपके सफल होंगे, बहुत से बिगड़ते काम आपके जो हैं इस समय पर बन जाएंगे। तो इसमें तत्परता रखिए, भागदौड़ रखिए, इसके अंदर अपना पूरा कर्मठ बन के आप काम कीजिए, जिससे कि ये सारे कार्य आपके जो हैं सफल होते चले जाएं। दस ग्यारह तारीख इसमें आपको संभल के रहना है, किसी प्रकार का इन्वेस्टमेंट या देन लेन आपको नहीं करना, वरना कोई नुकसान हो सकता है। बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह ये सात दिन ये भी आपके लिए मान सम्मान यश प्रतिष्ठा धन हर किसी काम के लिए बढ़िया है। पारिवारिक सुखों की जो है प्राप्ति होगी, परिवार जो है आनंदमय उत्सव जो है मनाता हुआ इस समय को गुजारेगा। उन्नीस बीस इक्कीस तारीख ये अकारण कोई ना कोई चिंता आपको जो है पैदा हो सकती है, किसी समाचार के कारण से, किसी के कहा सुनी के कारण से मन जो है कुछ खिन्न सा रहेगा। तो इस समय पर दूध और चीनी का आपको दान करना चाहिए। बाईस तेईस तारीख विद्यार्थियों के लिए हर प्रकार का कार्य करने वाले हैं, चाहे वो श्रमिक वर्ग है या वो कृषक है, चाहे वो व्यापारी है, चाहे वो विद्यार्थी है, चाहे वो जो है कहीं भी अपॉइंटमेंट देने वाला है, उन सब के लिए ये परिणाम अच्छा देने वाले होंगे। लेकिन अब आपको चौबीस और पच्चीस तारीख ये थोड़ा संभल के चलने वाला है, क्योंकि इस समय पर आपके व्यवहार के कारण से, आपके वाणी के कारण से किसी से शत्रुता हो सकती है, कोई विवाद हो सकता है। लेकिन छब्बीस सत्ताईस तारीख आपके लिए बहुत बढ़िया है। अट्ठाईस उनतीस के अंदर आप थोड़े रुग्ण हो सकते हैं, शरीर गिर सकता है, अस्वस्थ हो सकते हैं, तो उसका ख्याल रखें। आगे फिर तीस तारीख आपके लिए बहुत बढ़िया फल देने वाली होगी। और ये जानकारियाँ हमने दी, बाकी जानकारियों के लिए आप कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के इन नंबरों पर संपर्क करके कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के जो भी आप जानना चाहते हैं वो जान करके आप लाभ उठाइएगा। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा-पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा-पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि। राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी website है www.shrivashisht.com.